CHAPTER 2 है BIOLOGICAL CLASSIFICATION। BIOLOGICAL CLASSIFICATION कौन सा क्लासिफिकेशन है? प्लांट का जो वैरायटी देखने को मिलेगा आपको, हर्ब मिलेगा, हर्ब के साथ आपने श्रब देखने को मिलेगा, ट्री देखने को मिलेगा, ऐसा देखने को मिलेगा। यहाँ पर यह भी बोला जाता है जो अरिस्टोटल हैं इनको father of, father of biology बोला जाता है। अरिस्टोटल को फादर ऑफ बायोलॉजी बोला जाता है। इनको फादर ऑफ जूलॉजी बोला जाता है। और फिर इन्होंने क्या किया, क्लासिफाइड किया प्लांट को बेसिस ऑफ मॉर्फोलॉजिकल करैक्टर्स। क्या किया, जितने भी प्लांट्स हैं उन प्लांट्स को क्लासिफाई किया बेसिस ऑफ मॉर्फोलॉजिकल करैक्टर। जो मॉर्फोलॉजिकल करैक्टर है उनके बेस पर प्लांट को 3 ग्रुप में डिवाइड किया। ये 3 ग्रुप हैं हर्ब, श्रब एंड ट्री। तो हर्ब आप जानते हो, श्रब आप जानते हो, ट्री आप जानते हो। तो हर्ब कौन से प्लांट होते हैं, हर्ब कौन से प्लांट होते हैं बोला जाए तो हर्ब कौन से प्लांट होते हैं, हर्ब बता सकते हो? कुछ प्लांट्स के नेम बता सकते हो हर्ब की वैरायटी वाले? कौन से प्लांट? तुलसी और ओके, और बोला जाए तो आपका वीट है हर्ब में, राइस है, जितने भी आप क्रॉप्स बोलते हो ना, क्रॉप्स,
जी तो मैं
आप मेज, जितना भी आप प्लांट्स जो भी क्रॉप्स का ग्रो करते हैं वो सब आपके हर्ब की कैटेगरी में है। सर्व में आ जाएगा आपके चाइना रोज, रोज, ये सब आपके सर्व वाली कैटेगरी में आ जाएगा। बेरी वाला प्लांट वो सर्व में आ जाएगा। देन यहाँ पर इन अरिस्टोटल ने भी एनिमल को भी टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। एनिमल को भी इन्होंने क्या किया, टू पार्ट्स में डिवाइडेड किया है। Divided animals into two groups, और किसके बेसिस पर डिवाइड किया, प्रेजेंस और एब्सेंस। प्रेजेंस और एब्सेंस आरबीसी, भाई कौन से प्लांट में या कौन से एनिमल में आरबीसी देखने को मिलेगा और कौन से प्लांट में आरबीसी, ए, कौन सा एनिमल में आरबीसी एब्सेंट देखने को मिलेगा, होते ना। इनका टू कैटेगरी है। एक कंडीशन है इनाइमा, इनाइमा और एक एनाइमा। एक है इनाइमा और एक है एनाइमा। A for absent, E for present रहेगा यहाँ पर। यहाँ पर रहेगा with red, with red blood cells. यहाँ पर क्या हो जाएगा, विदाउट Red blood cells. एक में रेड ब्लड सेल्स प्रेजेंट रहेगा, यहाँ पर क्या बोल सकते हो, आरबीसी प्रेजेंट रहेगा, और यहाँ पर आरबीसी एब्सेंट रहेगा। ये आपके कौन साहब जी हैं, अरिस्टोटल। इन्होंने, अरे तोतला है कि तोतला है? हाँ, तो हम तो सोचते हैं कि अब कोई, अब जो हिंदी वाला मीडियम वाला बच्चा है उनको हम ऐसे दिखाते हैं कि भैया तो तोतला होगा, इस वजह से इसका नाम टोटल है। Then condition हो गई। अब सेकंड साइंटिस्ट की बात की जाए, थियोफ्रेस्टस। क्या बोला जाए? थियोफ्रेस्टस। और थियोफ्रेस्टस की बात की जाए तो इनको क्या बोला जाता है? थियोफ्रेस्टस को बोला जाता है फादर ऑफ बॉटनी। कौन सा? फादर ऑफ बॉटनी और father of, father of ancient plant taxonomy, father of ancient plant taxonomy. इन्होंने थियोफ्रेस्टस साहब जी ने इन्होंने बुक लिखी है ऑन प्लांट्स पर, उसका नाम है Historia Plantarum. Historia, Historia Plantarum book है। इन्होंने हिस्टोरिया प्लांटेरम बुक को लिखा गया है और इन्होंने ही क्लासिफ इन्होंने क्लासिफाई किया, ही classify plants into four groups, four groups. और किसके बेस पर डिवाइड किया?
Basis of growth habitat, growth habitat के बेस पर इन्होंने डिवाइड किया है। अब ग्रोथ भी अलग-अलग टाइप का इन्होंने क्या किया, जैसे बात की जाए हर्ब का हर्ब रहेगा, यहाँ पर श्रब टू टाइप का है, अंडर श्रब्स एंड ट्री, मतलब एक तो स्मॉल टाइप का श्रब हो जाएगा और एक लार्ज श्रब टाइप हो जाएगा, एक छोटी झाड़ी हो जाएगी और एक बड़ी वाली झाड़ी हो जाएगी। और यहाँ इनका जो CLASSIFICATION है, ये वाला इनका जो CLASSIFICATION रहेगा ना आगे, तो इनका जो CLASSIFICATION रहेगा उसको बोला जाता है artificial CLASSIFICATION। CLASSIFICATION three type के होते हैं, एक होता है natural CLASSIFICATION, artificial class, CLASSIFICATION और फाइलोजेनेटिक CLASSIFICATION। ऐसे अलग-अलग टाइप का CLASSIFICATION आएगा, उनका फिर देखा जाएगा। ऐसा उनके बारे में इतना डिस्क्राइब तो नहीं है यहाँ पर। हो गया यहाँ तक। देन फिर आता है आपका कौन सा आप आएँगे, Carolus Linnaeus. Carolus, Carolus Linnaeus. और ये सब आए हैं आपके सेवनटीन सेवन से आपको आए सेवनटीन सेवेंटी एट। अब कैरोलस लीनियस है, इसका नेम सुना आपने? कैरोलस लीनियस ने
नहीं।
आपने बायनोमेन नोमेनक्लेचर सुना है? Binomial nomenclature, तो बाय, हाँ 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 हाँ, तो बायनोमियल नोमेनक्लेचर इन्होंने प्रपोज किया था। तो इनका जो रियल नाम है, ये इनका रियल नाम ना, नाम नहीं है, Carl on, Carl on Linne, Carl on Linn इनका रियल नेम है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो वर्क किया on the basis, on the basis of work, on the basis of work in Latin, in Latin language, Latin language में इन्होंने काम किया, इसलिए अपना इन्होंने क्या कर लिया, इसलिए इन्होंने अपना नाम चेंज कर लिया। He change his name, और नेम कौन सा रखा फिर इन्होंने, केरोलस लीनियस, और इन्होंने ही बायनोमियल नोमेनक्लेचर को क्या किया, प्रपोज्ड किया, या इन्हीं के ये क्या है, बायनोमियल नोमेनक्लेचर के क्या है, फाउंडर हैं, या इन्होंने इसको डिस्कवर किया है, ऐसा आप यहाँ पर बोल सकते हो। इसलिए यहाँ पर केरोलस लीनियस को फादर ऑफ टैक्सोनॉमी क्या बोला जाता है, इनको फादर ऑफ टैक्सोनॉमी बोला जाता है। इनको फादर ऑफ प्लांट टैक्सोनॉमी इनको बोला जाता है, और इनको फादर ऑफ एनिमल टैक्सोनॉमी इन्हीं को बोला जाता है। मैं इस टैक्सोनॉमी का मास्टर है ये, क्या है? टेक्सोनॉमी का मास्टर है ये, क्योंकि ये किसी का जितने भी साइंटिफिक नेम हैं, जितने भी साइंटिफिक नेम हैं आपके जितने भी बोटनी में और जूलॉजी में, उन सभी नेम को इन्होंने लेटिन लैंग्वेज में प्रपोज किया था। सभी प्लांट्स को इन्होंने ही राइट डाउन किया है, इन्होंने सब कुछ इनका ही काम है। और इन्होंने फिर इनसे रिलेटेड बुक भी लिखा है, इनसे रिलेटेड इन्होंने बुक भी राइट डाउन किया है फिर। हाँ, इनकी वजह से इतना मेमोराइज करना पड़ता है। जितना भी आपकी जो टेक्सोनॉमी की बात करें तो वो प्लांट के जितने भी साइंटिफिक नेम है ना, वो सब इन्हीं की देन है। अब आप भी समझते हो और मैं भी समझता हूँ कि होने जाना कुछ नहीं है, एक तरह से कंपटीशन देना है, उसमें पास आउट होना। देन इन्होंने फिर क्या किया, जो BIOLOGICAL CLASSIFICATION है उसमें किंगडम सिस्टम चलते हैं। क्या चलता है? किंगडम सिस्टम चलते हैं और उनमें एक चलेगा आपके टू किंगडम सिस्टम बात कर सकते हो या क्लासिफिकेशन बोल सकते हो, two kingdom classification, five kingdom classification. इसको टू kingdom classification बोल दो या सिस्टम बोल दो, एक ही बात है। थ्री किंगडम, फोर्थ किंगडम, एक होता है फाइव kingdom classification. स्टार्टिंग इसी ने की है, टू किंगडम क्लासिफिकेशन, हाँ ग्रेजुअली इंक्रीज हुआ है। ये टू किंगडम जो क्लासिफिकेशन प्रपोज किया है ना, वो आपके केरोलस <laughs> ये केरोलस लीनियस वाले भाई साहब ही हैं जिन्होंने ये सब काम स्टार्टिंग इन्होंने किया है। जब स्टार्टिंग करने वाले यही हैं तो सब कुछ इनके हाथ में ही है। अब टू किंगडम तो प्रपोज हो गया, अब इसी पर पूरा पिक्चर चलेगा। अब यही बोलेंगे भाई साहब क्या क्या हुआ है, क्या क्या नहीं हुआ है, उस पर बोलना पड़ेगा। टू kingdom classification में प्लांटी एंड और सेकंड है एनिमेलिया। कौन सा है? एनिमेलिया है। और थर्ड किंगडम सिस्टम प्रपोज किया अर्नेस्ट हेकल। अर्नेस्ट हेकल ने इन्होंने प्रोटिस्टा, प्लांटी, एनिमेलिया, क्या रखा गया? प्रोटिस्टा, प्लांटी एंड एनिमेलिया हो गया। इन्होंने किंगडम प्रोटिस्टा को इंक्लूड किया गया। फिर आता फोर kingdom classification, जिन्होंने कोपलैंड, ये थोड़ा सा कहीं देख लेना, इसमें स्पेलिंग स्पेलिंग हो जाए तो H A E C K E L, एक हेकल, इतना कोई ज़्यादा नहीं है। फिर आता कोपलैंड, और कोपलैंड ने फोर किंगडम सिस्टम, और फोर किंगडम सिस्टम में इन्होंने इन्वॉल्व किया मोनेरा, फिर सेकंड आएगा प्रोटिस्टा, थर्ड आएगा प्लांटी और फोर्थ आएगा एनिमेलिया। अभी कौन सा बाकी रहा है? और फाइव kingdom classification को आर एच व्हिटेकर, कौन साहब हैं? आर एच व्हिटेकर हैं। इन आर एच व्हिटेकर ने आर एच व्हिटेकर ने क्या प्रपोज किया? फाइव kingdom classification propose किया आर एच व्हिटेकर। इसमें फर्स्ट पॉइंट रहेगा मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटे, एनिमेलिया। ये सीक्वेंस वाइज आपका classification क्या है, सीक्वेंस बाय पूरा classification है। अब इनको कुछ इंक्रीजिंग वाइज थोड़ा सा एक फ्लो चार्ट अपन बनाते हैं, कौन मोनेरा साहब है, कौन कहाँ पर रखा गया है कॉम्प्लेक्सिटी के आधार पर। आपके सामने सिंपल सा फ्लो चार्ट दे रखा है, इसको अपन रिवाइज किया जाए तो क्या कंडीशन रहेगा। कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ सेल के बेस पर बात की जाए तो किंगडम मोनेरा के जो मेंबर्स हैं वो कीमोसिंथेसिस करेगा। किंगडम मोनेरा के मेंबर प्रोकैरियोट्स होते हैं। किंगडम मोनेरा के बाद किंगडम प्रोटिस्टा का डेवलपमेंट होगा। प्रोटिस्टा के जित और इनका जो सेल्स रहेगा, इनका जो ऑर्गेनिज्म रहेगा वो यूनिसेलुलर रहेगा। प्रोटिस्टा के मेंबर जितने भी रहेंगे वो यूनिसेलुलर रहेंगे और, और मोनेरा के मेंबर भी यूनिसेलुलर रहेगा। फिर यहाँ से डेवलपमेंट होता है फंजाई का, फिर प्लांटी का, फिर एनिमेलिया का। तो कॉम्प्लेक्सिटी की बात की जाए तो किंगडम प्रोटिस्टा और मोनेरा के मेंबर यूनिसेलुलर हैं और इसके जस्ट अपर वाले किंगडम एनिमेलिया, फंजाई और किंगडम प्लांटी सब मल्टी सेलुलर होते हैं। अपन बोलते हैं प्लांटी के जो जितने भी मेंबर्स होते हैं इनका जो न्यूट्रिशंस होता है वो ऑटोट्रोप्स होते हैं, फोटोसिंथेसिस के थ्रू फूड का फॉर्मेशन करते हैं, होलोफिटिक होते हैं। फंजाई के जितने मेंबर्स होते हैं हेटेरोट्रोप्स होते हैं और डायरेक्ट एब्जॉर्ब करते हैं, फूड को डायरेक्ट एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं। और हेट्रो एनिमल की बात की जाए तो एनिमल कोई से भी डायरेक्ट इंजेक्ट करते हैं, इंजेक्शन लेते हैं, इंजेक्ट इंजेक्शन का प्रोसेस अपनाते हैं, डायरेक्ट ग्रहण करते हैं। ये भी हेटेरोट्रॉपिक है। होलोजोइक, कोई सा भी फूड हो उसको ये ले सकते हैं, होलोजोइक कंडीशन है। तो ऑटोट्रॉप्स जो होंगे वो प्रोड्यूसर होंगे, फंजाई होंगे तो उनको डिकम्पोजर बोला जाता है। और जो एनिमेलिया के मेंबर्स को क्या बोला जाता है, कंज्यूमर्स बोला जाता है। ऐसा आप जो फाइव किंगडम जो सिस्टम है डायग्राम के नीचे शो कर सकते हो। Five kingdom, five kingdom showing increasing, increasing, increasing complexity during, during evolution. जब इवोल्यूशन होता है तो उस ड्यूरिंग कौन कौन सा कैसा कॉम्प्लेक्सिटी होता है उसको बेस को प्रोवाइड करते हुए डायग्राम बनाया गया है। तो यहाँ बात की जाए किंगडम मोनेरा में किसको इंक्लूड किया जाएगा, किंगडम प्रोटिस्टा में किसको इंक्लूड किया जाएगा, तो उनका मैं थोड़ा सा आपके सामने एक फ्लो चार्ट सा आपको। तो फर्स्ट पॉइंट अपन ने देखा मोनेरा। अब मोनेरा में किसको रखा गया है, जितने भी ऑल प्रोकैरियोट्स है जैसे you bacteria, rickettsia, actinomycetes, BGA, archaebacteria, mycoplasma को इंक्लूड किया गया। प्रोटिस्टा में all the all the unicellular eukaryotes को dinoflagellates, diatoms, golden algae, then euglenoid, slime moulds and protozoans को इंक्लूड किया गया है। एंड आपके फंजाई में आपको इंक्लूड किया है all the true fungi, phycomycetes, ascomycetes, basidiomycetes, deuteromycetes. Plant में इंक्लूड किया है all the multicellular eukaryotic plants. Algae को, एल्गी में green algae, brown algae, red algae. Bryophytes, bryophytes में liverworts and mosses, pteridophyte, gymnosperm और एंजियोस्पर्म को इंक्लूड किया गया। एनिमेलिया में all the multicellular eukaryotic animal को, जिसमें नॉन कॉर्डेट और कॉर्डेट्स को इंक्लूड किया गया है। इस प्रकार से आपका एक कंसेप्ट थोड़ा सा क्लियर हुआ। अब यहाँ पर आपकी बुक में दे रखा है पेज नंबर सेवनटीन, वहाँ पर फाइव kingdom classification में पूरा डिफरेंस दे रखा है। भाई मोनेरा कौन सा यूकेरियोटिक है, प्रोकैरियोटिक है, कौन सा क्या कंडीशन है, वो पूरा दे रखा है। तो इनका अपन लगभग अप्रोक्सीमेट टाइम कंप्लीट हो गया है।